बेस्ट एजुकेशनल वीडियो बनाने के लिए कैसे आप अपने iPad को विंडोज़ या मैक PC से कनेक्ट करके एज अ पेनटैब यूज़ कर सकते हैं।
नॉर्मल है, जैसा कि मेरा है, मेरे लिए रिकमेंडेबल क्या होगा? तो मेरे लिए रिकमेंडेबल होगा। हेलो एवरीवन, कैसे हैं आप सब लोग? आज की इस वीडियो को स्टार्ट करने से पहले हर बार की तरह मैं आपको बताना चाहता हूँ इस वीडियो को क्रिएट करने का मोटिव क्या है, क्या रीज़न थे इस वीडियो को क्रिएट करने के लिए। तो सबसे पहला रीज़न जो हर बार की तरह मेरा रहता है, मेरे सब्सक्राइबर जिन्होंने मुझे कमेंट करके बताया कि उनके पास iPad है और उस iPad को वो एज अ पेनटैब यूज़ करना चाहते हैं, एज अ टीचिंग में उसको यूज़ करना चाहते हैं, तो मैंने उनके लिए ये सॉल्यूशन क्रिएट किया। सेकेंड रीज़न, जब मैंने इस सॉल्यूशन को ढूंढना स्टार्ट किया तो मैंने ये फाइंड आउट किया कि पेनटैब से कहीं ज़्यादा बेहतर मैं iPad को यूज़ कर सकता हूँ और बहुत इफेक्टिवली यूज़ कर सकता हूँ। हालांकि इसका एक ड्रॉबैक है कि iPad की कॉस्टिंग बहुत ज़्यादा जाती है, मगर अगर आपका बजट हेल्दी है तो आप 30 से चालीस हज़ार रुपये स्पेंड कर कर बहुत अच्छे तरीके से इस सॉल्यूशन को यूज़ कर सकते हैं। iPad का यूज़ करना सिर्फ इस पेनटैब की तरह नहीं होता। iPad में आप बहुत सारी ऐसी फंक्शनलिटीज़ है, जैसे आप रात को बैठे हो, आप अगर नोट्स बनाना चाहते हो तो नोट्स बना सकते हो। ये एक मिनी कंप्यूटर है, एग्जैक्टली मिनी कंप्यूटर है, इसको बहुत अच्छी तरीके से आप यूटिलाइज कर सकते हो। साइज़ में क्योंकि बहुत बहुत छोटा है, बहुत हैंडी है, तो आप इसको कहीं पर भी ले जाके अपने वर्क को कंटिन्यू कर सकते हैं। तो कहीं ना कहीं अगर आप इस सॉल्यूशन को बाय करते हैं तो ये आपके मल्टीपल यूज़ में काम आ सकता है। तो मेरा रिकमेंडेशन आज भी यही है कि आप लीजिए iPad as compare to Pentab. Pentab का ड्रॉबैक क्या है? पेनटैब का सबसे बड़ा ड्रॉबैक तो ये है कि देखिएगा, अब देखिएगा, मैं लिखते टाइम यहाँ पर हूँ, पर देखने के लिए क्या लिखा है उसको देखने के लिए वहाँ पर, ये बड़ा अजीब होता है। जैसे अगर मुझे पता चले यहाँ पर मैंने चार चीज़ों को टिक किया और मेरा मुझे पता है कि मैंने कहाँ पर टिक किया, पर पेनटैब में बड़ा कॉम्बिनेशन बिठाना पड़ता है। पर अगेन पेनटैब से भी बहुत अच्छा कुछ किया जा सकता है। मैं कभी ये नहीं बोल रहा हूँ आपको कि पेनटैब ना लीजिए, पर अगर आपका बजट अच्छा है तो पेनटैब को ड्रॉप करिए, iPad को लीजिए। एक अच्छा कॉम्बिनेशन और एक अच्छा स्टैंडर्ड मेंटेन होता है एजुकेशनल वीडियो में भी। मैंने जब ये करा, मैंने एक्सपीरियंस किया, तब जाके मुझे भी समझ में आया कि हाँ, आज जो मेरे पास iPad है उसको मैं अपने एजुकेशनल वीडियो बनाने में काफ़ी अच्छी तरीके से यूज़ कर सकता हूँ। तो चलिए अब शुरू करते हैं इस वीडियो को।
Are you facing problem in setup for online classes? पाएं अपनी हर प्रॉब्लम का solution via on call and video calls mister Aakash Savkare and expert team के साथ।
जहाँ तक मैंने इस सॉल्यूशन को समझा, मुझे ये समझ में आया कि यहाँ पर दो तरीके के सॉफ्टवेयर के थ्रू हम कनेक्टिविटी कर सकते हैं हमारे iPad और विंडोज़ के साथ में। पहला जो सॉफ्टवेयर है वो है Splashtop. अब इस सॉफ्टवेयर में क्या खासियत है, ये फ्री है। आप इसको अपने एप्पल स्टोर से डाउनलोड कर लीजिए, वेबसाइट पे जाके इनके सॉफ्टवेयर में डाउनलोड कर लीजिए। दोनों चीज़ें बड़ी अच्छी चलती है, बट थोड़ा सा ये फ्री है। इसका एक ड्रॉबैक मैंने जो देखा वो था कि थोड़ा सा डिले है, जब आप लिखते हो थोड़ा डिले दिखता है।
तो इसे तो मैं कभी रिकमेंड नहीं करूंगा। सेकेंड जो सॉफ्टवेयर है वो है ड्यूट। ड्यूट सॉफ्टवेयर का इतना फास्टर है कि आपको पता ही नहीं चलेगा कोई डिले है। जो आप अपने पेनटेप पे लिखोगे वही चीज़ें आपको स्क्रीन पे दिखेगी। तो बहुत अच्छा एक्सपीरियंस ड्यूट के साथ में मेरा रहा है। अच्छा, Splashtop को मैं अभी एक्सप्लेन करूंगा आपके साथ में, वो इसलिए कर रहा हूँ क्योंकि अगर आपके पास ऑलरेडी iPad है तो पहले आप पूरा OBS के साथ में पूरा सेटअप कर लीजिए और स्क्रीन कैप्चर डिवाइस में आप सिलेक्ट करके यहाँ पर आप इस स्क्रीन को यूज़ कर लीजिए। Splashtop से आप कंफर्टेबल हो जाए उसके बाद में आप ड्यूट परचेस करिएगा। ड्यूट की कॉस्ट कुछ नौ सौ रुपये ईयरली है, बहुत कम कॉस्ट है, मगर हाँ आपको iPad में उस, उस सॉफ्टवेयर को बाय करना होगा, राइट। अब क्या होगा, ये जो कनेक्टिविटी हमने जो की है वो हमने स्क्रीन मिररिंग करके की है, मतलब यहाँ पर जो भी आप देख रहे हैं वो सारी चीज़ें इसी के अंदर दिख रही है। तो विंडोज़ के अंदर आप जो भी देखोगे वो सारी चीज़ें आपको दिखेगी टैब के अंदर। अब ये जो चीज़ें हमने की है इसके थ्रू हम क्या करेंगे, तो सबसे पहले आपको इस वीडियो को अगर आप एक्चुअल में अप्लाई, रियल लाइफ में अप्लाई करना चाहते हैं तो मैंने लिंक में नीचे डिस्क्रिप्शन में और ऊपर आई बटन पे आपको ये लिंक दिख रही होगी, इसे आप देख लीजिएगा। इस वीडियो को पहले देखिए, इस वीडियो में मैंने आपको बताया है कैसे आप क्रोमा के साथ शूट करेंगे, क्रोमा के साथ शूट करके आप कैसे विंडो कैप्चर डिवाइस के थ्रू या स्क्रीन कैप्चर डिवाइस के थ्रू अपनी पीपीटी को रिप्रेजेंटेशन में ला सकते हैं। तो ये बहुत अच्छा कॉम्बिनेशन हो जाएगा। तो पहले आप इस पूरे वीडियो को पूरा देखिएगा, फिर उसके बाद में इस वीडियो को आगे से कंटिन्यू करिएगा। अब हम चलते हैं कि किस तरीके से आपको ड्यूट को इंस्टॉल करना है या फिर आपको Splashtop को इंस्टॉल करना है। चलिए,
इंडिया का फाइनेस्ट ऐप और वेबसाइट अब होगी आपके बजट में। अपने बिजनेस को पहुंचाएं नई ऊंचाई पर। अभी संपर्क करें edusquadz से।
सबसे पहले आपको अपने iPad में जाकर यहाँ पर टाइप करना है Splashtop. Splashtop टाइप करेंगे तो आपको यहाँ पर दो ऐप मिलेगी, एक है हमारी Splashtop wired X display HD, आपको ये डाउनलोड कर लेना है, राइट। या आप इसको डाउनलोड कर लीजिए, डाउनलोड करके इसको इंस्टॉल कर लीजिए। सिमिलरली आप अपने विंडोज़ PC पर गूगल क्रोम में Splashtop dot com slash wired X display करके टाइप कर लीजिएगा। मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दी हुई है। यहाँ पर जाने के बाद में आप यहाँ पर करिए एजेंट फॉर PC, यहाँ पर download X display agent for PC. आप जैसे इसको डाउनलोड करेंगे, नेक्स्ट नेक्स्ट करके आपको इंस्टॉल करना है। इंस्टॉल करते ही यहाँ पर आपके वो सिस्टम में वो इंस्टॉल हो जाएगा, राइट। इससे पहले आपको एक और चीज़ डाउनलोड करना है, वो है iTunes। जब भी आप अपने सिस्टम से अपने पेनटेप को कनेक्ट करेंगे तो आपको iTunes की रिक्वायरमेंट होगी। iTunes आपको एप्पल की वेबसाइट पे मिल जाएगा, मैं उसकी भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में शेयर कर रहा हूँ, पर ये प्री रिक्विजिट है, बहुत इंपॉर्टेंट है, आप इसको डाउनलोड कर लीजिएगा।
आज ही बनवाएं अपना customized application and achieve two times growth in your online और digital education business. For more queries call now.
अभी हमने सेम सॉफ्टवेयर को PC में भी इंस्टॉल कर लिया है और टैब में भी इंस्टॉल कर लिया है। एक चीज़ का जो हमें ध्यान रखना है, ये जो केबल आप जो कनेक्ट करते हैं iPad को अपने डेस्कटॉप से, वो केबल ओरिजिनल होनी चाहिए जो एप्पल के साथ में आपके पास में आई है। आजकल एप्पल केबल देता नहीं है, मगर हाँ ओरिजिनल केबल का एक अपना एक इंपॉर्टेंस है। इससे डाटा भी ट्रांसफ़र अच्छे से होता है और जो लेटेंसी क्रिएट होती है वो भी क्रिएट नहीं होती। तो केबल हमेशा ओरिजिनल यूज़ करनी है, नहीं तो आपको कहीं ना कहीं प्रॉब्लम फेस करेंगे, फिर आपका कमेंट आएगा कि ये प्रॉब्लम आ रही है और उस प्रॉब्लम को मैं भी अंडरस्टैंड नहीं कर पाऊँगा, क्योंकि इतना ईजी नहीं होता कि आपने कमेंट किया और मैंने आपको बता दिया विदाउट आपकी सारी प्रॉब्लम को जाने। ठीक है, तो हमने अभी तक देख लिया कि यहाँ पर सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर लिया, यहाँ पर सॉफ्टवेयर इंस्टॉल कर लिया, तो हमने अब हमारा सेटअप पूरा रेडी कर दिया है। अगर आपने सही तरीके से इंस्टॉलेशन हो गई, दोनों तरफ इंस्टॉलेशन हो गई, तो आपको अब क्या करना है, थोड़ा सा iPad पे आइएगा, हमारे एक्स डिस्प्ले पर क्लिक करना है। यहाँ पर आप जैसे ही क्लिक करेंगे हमारा कंप्यूटर का वीडियो आपके iPad पे आ जाएगा, राइट। तो ऐसे हो गई हमारी कनेक्टिविटी। सिमिलरली जिस तरीके से हमने Splashtop को इंस्टॉल करा, वैसे ही आपको जब पेड वर्जन पे जाना है, अच्छी फ्रिक्वेंसी के साथ जाना है, स्पीड अप होके जाना है, तो हम लोग duet को यूज़ करेंगे। duet की भी लिंक मैं आपको दे रहा हूँ, सिंपली आपको प्ले स्टोर पे जाके duet टाइप करना है। मैंने आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दी हुई है, उस वेबसाइट पे जाना है, वहाँ पर जाकर आप डाउनलोड कर सकते हैं। तो duet हमारा सेकेंड टाइम पर जाना हमें duet पे ही ये पेड सॉफ्टवेयर है। मैं आपको उसको पूरा एक्सप्लेन नहीं कर रहा हूँ, अगर आप चाहेंगे तो मैं आपको उसको डिटेल में नीचे कैप्शन में पूरी चीज़ें आपको लिख के दे दूंगा। अब मैं आपको एक छोटा सा डेमो दिखाता हूँ कि कैसे ये टीचिंग में बहुत यूजफुल है। चलिए मैं आपको अब दिखाता हूँ कि मैं कैसे कनेक्ट कर रहा हूँ अपने OBS में। देखिए OBS के साथ में अभी मैंने आप थोड़ा सा आप सेटअप को दिखाइएगा संजू। OBS के साथ में मैंने सेटअप पूरा रेडी कर लिया है, राइट। अब हमने मैं थोड़ा फास्ट फॉरवर्ड जाऊंगा, डिटेल में वीडियो आपको ऑलरेडी बनाए हुए मैंने। तो सबसे पहले यहाँ पर सोर्स कैप्चर को थोड़ा जूम करिए संजू, यहाँ पर इस चीज़ को। तो सबसे पहले हमने वीडियो कैप्चर डिवाइस ऐड किया है, जो कि हमारा स्क्रीन है, मेरा खुद का कैमरा है वेबकैम। विंडो कैप्चर में मैंने पावर पॉइंट सिलेक्ट किया हुआ है और इनपुट कैप्चर में मैंने ऑडियो सिलेक्ट किया हुआ है। तो अभी एग्जिस्टिंग व्यू कैसा आ रहा है, अभी हो गया कवर। उसके बाद में अब देखिए ये पूरा हो गया, राइट। अब आपको क्या करना है, यहाँ पर मैं सिंपली जाके स्टार्ट रिकॉर्डिंग करूंगा और स्टार्ट रिकॉर्डिंग करने के बाद में मैं यहाँ पर आ जाता हूँ पावर पॉइंट पे अपने, राइट। पावर पॉइंट को मैंने कर दिया फुल स्क्रीन। अब देखिए यहाँ पर डेस्कटॉप और मेरा iPad. अब मैं यहाँ पे क्या कर रहा हूँ, मैंने यहाँ पे जस्ट पेन पेन सिलेक्ट किया, राइट। यहाँ पर मैं एरो से पेन सिलेक्ट कर लेता हूँ। पेन सिलेक्ट करने के बाद में जैसे मेरा नाम aakash savkare है, इसे मैं हाईलाइट करना चाहता हूँ, तो ये मैंने हाईलाइट कर दिया। सेम एक्शन वहाँ पर भी हो रही है, सेम एक्शन यहाँ पे भी हो रही है। OBS के थ्रू ये स्क्रीन कैप्चर हो रही है, यहाँ पर मैं ऑलरेडी शो हो रहा हूँ, राइट। अब देखिए यहाँ पर, तो ये है फाउंडर ऑफ edusquadz। हाँ, मैं edusquadz का फाउंडर हूँ। मैंने ये अपना एक इनिशिएटिव लिया था edusquadz को लेके, जिसको मैं अभी कर पा रहा हूँ, आप लोगों तक जुड़ पा रहा हूँ, राइट। यहाँ पर मैं आपको और कुछ बताना चाहता हूँ, मैं खुद एक यूट्यूबर हूँ, राइट। तो यहाँ पर लिखने की भी एक मेरी राइटिंग ही खराब है एक्चुअल में, लिखने की भी एक स्मूथनेस यहाँ पर है। हाँ, थोड़ा सा रिजिड है ये, थोड़ा सा रिजिड है, थोड़ा सा स्लो है, क्योंकि ये फ्री वर्जन है। पेड वर्जन, ड्यूट का पेड वर्जन में बिल्कुल भी ऐसा प्रॉब्लम बिल्कुल नहीं आता है, राइट। यहाँ पे अब मैं क्या करता हूँ, नेक्स्ट करा। अब testing with testing with iPad हमने किया हुआ है, जिसमें हमने बात करी सॉफ्टवेयर की, हार्डवेयर की और क्या-क्या प्रॉब्लम हमको आ सकती है पढ़ाते टाइम पे। हमें किसी स्क्रीन को फेस नहीं करना पड़ता। अभी देखो आप दोनों चीज़ों को मैं यहाँ पर नीचे देखकर ही पढ़ा सकता हूँ बहुत अच्छे से। जब मुझे एक्सप्लेनेशन करना होगा तो मैं फ्रंट कैमरे पे आके बात करूँगा। जिस तरीके से अभी मैं यहाँ पे लिख रहा हूँ कि सो हार्ड हमने क्या क्या सीखा, ये एफ टू एफ है, फेस टू फेस आप जब आना चाहे तब आ, आ सकते हैं। यहाँ पे आपको डायरेक्ट पॉइंट ऑफ एक्शन दिखता है। सपोज यहाँ पे मुझे अदर्स को हाईलाइट करना है तो बहुत ईजीली मैं यहाँ पर कर सकता हूँ। थोड़ा सा जो लैक है वो सिर्फ इस वजह से है क्योंकि ये पेड सॉफ्टवेयर नहीं है, बस दैट्स इट. सजेशंस हमारे और क्या क्या हो सकते हैं तो आप मुझे कमेंट करके आप मुझे बताइए कि क्या क्या चीज़ में इसमें और क्या इंप्रूवमेंट हो सकता हो। जैसे कि मैं ना बहुत सारी चीज़ें आप लोगों से सीख रहा हूँ, तो अगर आप इसको ठीक करेंगे तो ये भी हो सकता है। देखिए बहुत अच्छे से ये काम करता है। इसके बाद में हम जैसे नेक्स्ट पे जाना चाहते हैं, नेक्स्ट स्लाइड पे आ जाते हैं।
For more updates, hit the like button, subscribe to our channel and don't forget to press the bell icon.
अगर आपको मेरा काम पसंद आ रहा है तो मैं सिर्फ इस वीडियो को लाइक करके या कमेंट कर कर आप यहाँ मत रोकिए, इस वीडियो को अपने ग्रुप्स में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए जहाँ पर आप एजुकेटर से जुड़े हो। अगर आप जितना ज़्यादा इस ग्रुप को स्प्रेड करेंगे मेरा उतना ही रीच बढ़ेगा और वो आपके और मेरे लिए भी बेनिफिशियल होगा, क्योंकि हम हर बार नया सॉल्यूशन लेके आते हैं। वो सजेशन आपके ही होते हैं, कमेंट के थ्रू, ईमेल के थ्रू या ऑन कॉल, जो भी हमें सजेशन मिलता है, मेरी हर वो स्टडी मैं आपको वीडियो तक पहुंचाने की पूरी कोशिश करूंगा। अगर आपको ऐसा कोई वीडियो मुझसे बनवाना है तो आप मुझे कमेंट कर कर बताएं, मैं उस टॉपिक पर डेडिकेटेड वीडियो बनाऊंगा। इवन मैं ट्राई करूंगा कि अगर कुछ ऐसे एक्सपर्ट हैं जिन्हें मैं अपने चैनल पर लाकर आप उनका नॉलेज आप तक पहुंचा सकूं, मैं वो भी कोशिश करूंगा। Thank you so much for watching.